नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। आपको बता दें कि पूर्व केंद्रीय मंत्री rcp singh इन दिनों लगातार एक के बाद एक ट्वीट करते नजर आ रहे हैं और इस ट्वीट में उनके निशाने पर अगर कोई होता है तो वो हैं सूबे के मुखिया NitishKumar. कहा यह भी जाता है कि एक जमाने में उनके सबसे ज्यादा करीब rcp singh ही थे, लेकिन जब से वो उनसे जुदा हुए उसके बाद से अपनी भड़ास निकालते नजर आते हैं। एक के बाद एक, चाहे कोई भी मुद्दा हो बिहार में, उस पर वे ट्वीट जरूर करते नजर आ रहे हैं। एक बार फिर से rcp singh ने ट्वीट किया है और जमकर निशाना साधा है NitishKumar पर। सबसे पहले rcp singh का आपको ट्वीट दिखाते हैं और बताते हैं कि ट्वीट करते हुए rcp singh ने क्या कुछ लिखा है। rcp singh ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि पर उपदेश कुशल बहु तेरे, जे आचर ही ते नर न घनेरे। गोस्वामी तुलसीदास जी की ये दोहा है। आगे लिखते हैं कि नीतीश बाबू, आप और आपके उप मुख्यमंत्री कल पड़ोसी राज्य की कानून व्यवस्था पर लंबी लंबी बातें कह रहे थे, क्या क्या नहीं बोला आपने, याद है ना? कल ही पटना से कुछ किलोमीटर की दूरी पर बालू माफियाओं और उनके दरिंदों ने किस प्रकार से आपकी सरकार के खनिज विभाग के पदाधिकारियों पर जानलेवा हमला किया है, पता है ना नीतीश बाबू? अगर आपको नहीं पता तो आप पता कर लीजिए। उस समाचार को पढ़कर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। वो बहादुर महिला खनिज पदाधिकारी अपने कर्तव्य के पालन के लिए घटना स्थल पर गई थी। बालू माफिया और उसके गुंडे उस महिला पदाधिकारी पर जान मारने की नीयत से आक्रमण कर रहे थे और वो असहाय होकर गिर गई। वो तो भगवान ने उस पदाधिकारी की जान बचा ली। आगे लिखते हैं कि नीतीश बाबू, वह आक्रमण खनिज विभाग के पदाधिकारियों पर नहीं, वह हमला तो सीधे आपकी सरकार पर था। बालू राज्य की खनिज संपदा है, उसके खनन पर एकमात्र अधिकार राज्य का होता है। राज्य सरकार की अनुमति से ही वैध रूप से बालू का खनन होता है। पर यह क्या, बालू माफिया खुल्लम खुल्ला कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं। ट्रक पर ओवरलोडिंग कर सरकार के राजस्व को चूना लगा रहे हैं, अवैध कमाई कर रहे हैं और सड़कों को भी बर्बाद कर रहे हैं। बालू माफियाओं का हौसला तो देखिए नीतीश बाबू, उसे कानून का भय नहीं है, कानून का डर उसके दिमाग से निकल चुका है। भय में कोई है तो वो है बिहार की जनता और वो सरकारी सेवक, जिनके जिम्मे सरकार के कानूनों एवं आदेशों का पालन कराने की जिम्मेदारी है। जनता एवं सरकारी सेवकों के जानमाल की सुरक्षा से आपको क्या लेना देना है? याद करिए नीतीश बाबू, 2005 और 10 के बीच आपके शासनकाल में माफिया और अपराधी कानून से डरते थे और आज वे सरेआम कानून को ठेंगा दिखा रहे हैं।
अक्सर ही बालू घाटों में वर्चस्व को लेकर माफियाओं में अक्सर गोलीबारी की घटना होती रहती है। जनता के बीच दहशत का माहौल फैलाया जाता है, जो कि 2005 और 10 में आपके ही कार्यकाल में संभव नहीं था। उस समय आप ही मुख्यमंत्री थे और आज भी आप ही मुख्यमंत्री हैं। आप मुख्यमंत्री तो जरूर हैं, लेकिन अब सरकार का इकबाल खत्म हो चुका है। नीतीश कुमार जी, जनता त्रस्त है और माफिया एवं अपराधी मस्त नजर आ रहे हैं। उन्हें पता है कि जिस तरह की राजनीति आप कर रहे हैं उसमें उनके खिलाफ कार्रवाई करना आपके बस की बात नहीं, और ऊपर से आपके मानवाधिकार का लंबा लवादा ओढ़ रखा है। बिहार की जनता और सरकारी सेवकों के मानवाधिकार की रक्षा कौन करेगा नीतीश बाबू? माफियाओं और अपराधियों पर सरकार के पदाधिकारी जब कानून समस्त कार्रवाई करेंगे तब आप, आपके सहयोगी उसे मानवाधिकार के चश्मे से देखेंगे। आखिर जनता और सरकारी सेवकों का कोई मानवाधिकार होता है नीतीश बाबू कि नहीं? बिहार की जनता और सरकारी सेवकों के जान माल की रक्षा कौन करेगा नीतीश बाबू? अभी हाल में एक कानून के साथ आपने जो पलटी मारी कि उससे सरकारी सेवकों में गलत संदेश गया है। आपने उन्हें जो सुरक्षा का कवच दिया था उसे आपने खुद ही हटा दिया। सही है नीतीश बाबू, आपको जनता और सरकारी सेवकों के जान माल की सुरक्षा से क्या लेना देना। आपकी कुर्सी सलामत रहे, यही आपका धर्म हो गया है। बालू माफिया जिंदाबाद, दारू माफिया जिंदाबाद, कुर्सीवाद जिंदाबाद। तो देखिए किस तरीके से rcp singh ने ट्वीट करके NitishKumar से कई सवाल भी पूछे हैं, जवाब भी दिया है और उनके पहले कार्यकाल का जिक्र भी करते हुए बताया है कि जब पहले आपका कार्यकाल था तो किस तरीके से अपराधी खौफ खाते थे, लेकिन आज भी आप सीएम हैं और उस टाइम में भी सीएम थे। लेकिन क्या होता है अगर आज आप सीएम हैं तो सिर्फ सीएम ही हैं, सरकार का जो इकबाल है वो खत्म हो चुका है। एक के बाद एक आपने देखा कि कितना लंबा चौड़ा ट्वीट किया है rcp singh ने और जमकर अपनी भड़ास निकालते नजर आ रहे हैं। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए news24 के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी।